दोस्तों नमस्कार, I am Hawa Singh God, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज का मेरा विषय होगा कि सर्दी में ही शुगर क्यों बढ़ती है। आपने देखा होगा कि गर्मी में शुगर ठीक रहती है लोगों की, शुगर लेवल, और सर्दी में बढ़ जाता है। उसके कई कारण हैं। उसके कारण यह है कि हम सर्दी में जो है लेजी हो जाते हैं, सुस्त हो जाते हैं और घूमने पे इस पे ध्यान नहीं देते, और खाना हम गर्मी से ज़्यादा खाते हैं क्योंकि हम घर में रहते हैं मोस्ट ऑफ टाइम, तो घर में आप ज़्यादा खाना खाते हैं, मतलब अपना कंट्रोल नहीं करते, और वो सब कंट्रोल न करने न होने के कारण हमारी शुगर बढ़ जाती है। हम वॉकिंग नहीं करते, क्यों हमें सर्दी लगती है। तो हमने अपनी शुगर को कंट्रोल करने के लिए एक तो हमारे खाने को कंट्रोल करना है, दूसरा हमने जो है वॉकिंग करनी है, सुबह की भी शाम की भी। अगर फॉग एंड स्मोक है, अगर धुंध है या धुआं है, उस दिन आप वॉकिंग मत करो, प्राणायाम करो। अगर वॉकिंग करनी है तो आप जो है मास्क लगा के करो। ठीक दोस्तों, तो इसमें मैं आपको कुछ प्रिकॉशन बताता हूँ आज कि जैसे पहले मैंने बताया आपको कि हम जो है अत्यधिक भोजन का प्रयोग करते हैं सर्दी के टाइम में, तो हमने ज़्यादा भोजन का प्रयोग नहीं करना, भले हम तीन बार खाना खा लो, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नहीं करना। क्यों ज़्यादा मात्रा में हमें नहीं पचा पाते। शुगर का जो पेशेंट है वो ज़्यादा मात्रा में जो है भोजन न करें, ये मेरी हिदायत है। दूसरा है जो हमारे इंसुलिन के जो इंसुलिन है या मधुमेह के जो डायबिटिक जो चेक करने के उपकरण है, उसको हम ठंड से दूर रखें, क्योंकि ठंड में वो टूट जाते हैं और टूटेंगे तो हमें फिर मोल लेके आने पड़ेंगे, क्यों उसके बगैर हमारा काम नहीं चलेगा। तो उसको हम ठंड से बचाना है, ये बड़ा ध्यान रखना है एकदम से। जो हमारे उपकरण हैं जिससे हम इंजेक्शन लगाते हैं या जो भी हमारे ये अपना इंसुलिन है, मधुमेह उपकरण है, उनको हम जो है सर्दी से बचा के रखना है। ठीक है दोस्तों, ये पक्का ध्यान रखना। उसके बाद है हमने जो है जो अपने शरीर का जो है समय समय पर चेकिंग करना है कि भी हमारे शरीर में जो है भाई और कोई बीमारी तो नहीं लग गई। कई बार क्या होता है कि शुगर के साथ साथ कई बीमारियाँ आ जाती हैं। ठीक है, तो समय समय पर जो है हमने वो भी चेक कराना है। अगर हमें कोई ऐसा लगता है तो वो चेक कराना है। ठीक है, और एक और एक्स्ट्रा है कि जब हम ये सब काम नहीं करते तो हमारे जो है त्वचा पे, पैरों में फंगस लग जाते हैं उंगलियों के बीच में। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, फंगस लग जाती है या वाइट वाइट सा हो जाता है पैरों के आसपास में।
तो वो उतर उतर के कई बार जो है वो कट, उंगलियाँ भी कट जाती हैं। तो अगर किसी को फंगस लग जाती है तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाएँ। पहले तो बात, अगर आप एक्सरसाइज करोगे और खाना ठीक ठाक खाओगे तो आपको फंगस नहीं लगेगी, क्योंकि आप अवेयर हैं। अब कई लोग क्या होते हैं, वो अवेयर नहीं होते, घूमते नहीं हैं। वो हमेशा कहेंगे भाई हमारे पास काम बहुत है, हमारे पास टाइम नहीं है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आप अपना टाइम निकालिए। अगर आप अपना टाइम निकालोगे, काम उस बिजी शेड्यूल से अपना टाइम निकालोगे तो आपके लिए फ़ायदा रहेगा। टाइम आप निकाल सकते हैं, क्योंकि सुबह अर्ली उठो। अर्ली अगर आप नहीं उठ सकते तो भाई समय पर आपको करना पड़ेगा। दूसरा, जब आप इन, अपने शुगर चेक कराते हो तो शुगर में जो है आपका हाथ गर्म होना चाहिए। गर्म उस, उसमें धो लो अपना पानी में, क्योंकि जब इंजेक्ट करते हैं उसको, सुआ लगाते हैं ना खून निकालने के लिए, तो क्या होता है कि वो सुआ टूट सुई टूट जाती है, क्योंकि हमारे हाथ में थोड़े से सख्त हो जाते हैं उस टाइम में। इसलिए ये भी ख्याल रखना, जब आप चेक करते हो तो वो जो है गर्म पानी में हाथ धो लो। और वैसे भी कई बार गर्म पानी में हाथ धो लिया करो, ठीक है दोस्तों। उसके बाद है सबसे ज़रूरी जो मैं सबसे शुरू से कह रहा हूँ कि फिजिकल एक्सरसाइज, उस पर मैं जोर देता हूँ। फिजिकल फिजिकल एक्सरसाइज वैसे तो सब किसी को करनी चाहिए, either is a diabetic patient और नॉट, इट्स नॉट कंपलसरी कि भाई वो करेगा करके। ये जो वॉकिंग है ये कम से कम तीन किलोमीटर तो करो, हल्का दौड़ लो, कभी वॉक कर लो, कभी दौड़ लो, कभी वॉक कर लो। उसके बाद आप पार्क में जाते हो तो पार्क में एक्सरसाइज करो। शहर में और गाँव में तो गाँव में भी आजकल पार्क बहुत सारे हैं, नहीं तो खेत है, गाँव में खेत है, खेत में कर लो, लेकिन एक्सरसाइज ज़रूर करो। शर्माना नहीं है उस टाइम में कि भाई I am the old man, मैं ये काम नहीं, मेरे को शर्म आएगी वैसे कि बोलेंगे ये तो लड़का बन रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। आपके एक दो दिन ही बोलेगा कोई बोलेगा तो बाद में वो आपके साथ ही लग लेगा, बोले यार ये तो जो भाई साहब ये तो सही, बिल्कुल सही एक्सरसाइज करते हैं तो मैं भी करूँगा। तो जो भी डायबिटिक पेशेंट आपके आसपास में होंगे, आस पड़ोस में होंगे, वो सारे करेंगे आपको देख के, और वो आप उनके जो है ना वो बन जाओगे एकदम से कि आपको राह, आपके राह पे चलेंगे वो। तो हमने जो है एक्सरसाइज ज़रूर करनी है। एक्सरसाइज सुबह भी करनी है, शाम को, शाम को वॉक कर लो, सुबह थोड़ा सा, लेकिन अपने वॉक फास्ट करनी है। जो वॉक करें ना वो फास्ट करनी है, तेज़ चलना अपने, और धीरे दौड़ना है। ये नहीं कि भी तेज़ दौड़ लिया, तेज़ दौड़ने को फ़ायदा नहीं है, धीरे दौड़ना, तेज़ चलना।
आपको पसीना, कम से कम पसीना तो निकलना चाहिए इन एवरी डे, मतलब सर्दी के मौसम में भी कम निकलेगा लेकिन निकलना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो अपना ख्याल रखिएगा। Thanks, thanks lot, God bless you. और एक बात, चैनल को सब्सक्राइब कर देना please. Thanks, thanks lot, God bless.